अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे ईमेल प्रोग्राम को आप ओपन करते हैं और आप ईमेल को कैसे सेंड करते हैं, ठीक है। और अगर कोई न्यू ईमेल आ जाए तो आपने उसको कैसे रिस्पॉन्ड करना है। सबसे पहले आप ओपन करें गूगल को, आप देखें आपकी आईडी किसके ऊपर बनी हुई है, ठीक है, जिस पे बनी हुई है आपकी, अगर फॉर सपोज़ जीमेल पे है, क्योंकि हमारे इस चैप्टर में हमने पढ़ना पढ़ा है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के बारे में, वो भी एक ईमेल प्रोग्राम है, उसको हम यूज़ करते हैं ईमेल को सेंड और रिसीव करने के लिए। लेकिन आजकल के एज में हम ज़्यादातर ईमेल प्रोग्राम जो यूज़ करते हैं वो जीमेल है या याहू है या हॉटमेल है। तो मैं आपको बताऊंगी कि जीमेल के थ्रू आप कैसे अपनी ईमेल सेंड कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। सबसे पहले आप जीमेल पे जाएंगे, ठीक है, ये देखिए आपके पास यहाँ पर जीमेल है, इस इस पर आप को क्लिक करेंगे तो ये आपके पास यहाँ पर जीमेल की आईडी आएगी। यहाँ पर आपने अकाउंट चूज़ करना है सबसे पहले, ठीक है, कि आपने किसको आ, किसको जो है वो आ, बनाना है। तो अपना आप ईमेल आईडी डालेंगे, जैसे मेरी आईडी जो है ईमेल आईडी वो मैंने डाली है Uzma Akbar thirteen at the rate Gmail dot com, और फिर यहाँ से आप पासवर्ड एंटर करेंगे and then click on next button. जब नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया तो आपके पास ये आपका जीमेल अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, जीमेल अकाउंट जो है वो आपके पास ओपन हो जाएगा आपका। अच्छा, अब आपने करना क्या है कि अगर आपने कोई आपके पास, आप देखिए आप चेक करना चाहते हैं कि आप आ, की ईमेल आप कैसे रीड करेंगे, ठीक है। ये देखिए आपके पास इनबॉक्स का ऑप्शन है, ये इनबॉक्स, यहाँ पर आपके सारे के सारे मैसेजेस आएंगे, ठीक है। जितनी भी आपकी अपकमिंग मेल है वो सारी की सारी इनबॉक्स में आएंगी। अगर आप इनबॉक्स आपने मैसेज को चेक करना है तो आप किसके ऊपर क्लिक करेंगे, इनबॉक्स, ठीक है। इनबॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ पर जो है जितनी भी आपकी ईमेल आई हुई होंगी आपकी यहाँ पर ये सारी की सारी आपको नज़र आएंगी। इनमें से आपने अगर आप मैसेज को ईमेल को रीड करना चाहते हैं तो आप कैसे ईमेल को रीड करेंगे, आप ईमेल को क्लिक करें। ये देखिए मैंने इस ईमेल को क्लिक किया है तो अब ये मेरे पास जो ईमेल आई है अब उसका मैसेज जो है वो मैं यहाँ से रीड कर सकती हूँ, ठीक है। ये जो भी मैसेज उसने सेंड किया है यहाँ से मैं उसको रीड कर लूँगी। और अगर मैं कोई अटैचमेंट आई है तो ये देखें जैसे ये मेरे पास अटैचमेंट है, अब मैंने इस अटैचमेंट को क्या करना है, ओपन करना है, तो यहाँ से मैं ये डाउनलोड करूँगी। ये हमारे पास जो ऑप्शन है डाउनलोड का, इस पर मैं क्लिक करूँगी तो मेरा जो अटैचमेंट है ये डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए ये नीचे जो है वो डाउनलोड हो गया है, पीपीटी फाइल है। उसके बाद क्या है कि ये मेरे पास क्या है, ऐड टू ड्राइव। अगर मैंने इसको अपनी ड्राइव में ऐड करना है तो मैं यहाँ से क्लिक करके अपनी ड्राइव में ऐड कर सकती हूँ। एडिट विद गूगल स्लाइड्स, और अगर मैंने इसको एडिट करना है तो वो मैं यहाँ से कर सकती हूँ, ठीक है।
उसके बाद उसके बाद ये कि अगर आपने इसी मैसेज का, इसी ईमेल का रिस्पॉन्ड करना है, उसको रिप्लाई करना है, तो आप कैसे करेंगे? आप रिप्लाई पे क्लिक करेंगे, रिप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपने इसी मैसेज को रिप्लाई करना है, तो रिप्लाई पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये देखें ब्लैंक एरिया है, यहाँ पर आप कोई भी अपना मैसेज टाइप करेंगे, ठीक है, और आप सेंड बटन पे क्लिक करके इसको सेंड कर सकते हैं। ओके, अगर आपने कोई, आप इसको यहाँ से सेंड कर सकते हैं, ठीक है, तो ये आपके मैसेज जो है वो आप अपनी ईमेल को रीड कर सकते हैं और उसको व्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट है राइट अ न्यू ईमेल। अगर आपने अपनी ईमेल को राइट करना चाहते हैं, ठीक है, कोई न्यू मेल आपने सेंड करनी है, तो वो आप कैसे सेंड करेंगे? क्लिक ऑन कंपोज बटन, इस कंपोज पे क्लिक करेंगे, ठीक है, कंपोज पे आपने क्लिक किया तो ये आपके पास न्यू मैसेज विंडो अपीयर हुआ है। यहाँ पर आपने टू, टू के अंदर आपने क्या लिखना है, ईमेल एड्रेस, वो ईमेल एड्रेस जिस, जिसको आपने भेजना है, जिसको आपने सेंड, सेंड करना है, ठीक है। और सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में आप क्या करेंगे, मैसेज का सब्जेक्ट, ये रिसेप्शंस, रिसेप्शंस का यानी कि जिसने रिसीव करना है उसका एड्रेस जो है वो आप यहाँ लिखेंगे, और यहाँ सब्जेक्ट में आप सब्जेक्ट लिखेंगे कि आपके मैसेज का सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन सा है, ठीक है, वो आप लिखेंगे। फॉर सपोज अगर मैंने ये इसको अपनी ही मेल में भेजना है तो मैं लिखूंगी, यानी कि मैं इसको आप कोई भी लिख सकते हैं जहाँ पर भी आप इसको भेजना चाहते हैं, उसका ईमेल एड्रेस लिखेंगे आप। सब्जेक्ट में आप कोई भी अपने मैसेज, जो भी आप मैसेज करना चाहते हैं वो लिखें। यहाँ नीचे जो आपके पास विंडो है यहाँ पर अपना मैसेज टाइप कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपने अटैचमेंट कोई भेजनी है, कोई फाइल आपने अटैच करनी है, तो आप अटैच फाइल पे क्लिक करके भेज सकते हैं। आप ये आपके पास जो ऑप्शन है आप उस पर क्लिक करेंगे, या आपने क्लिक किया, आप ये देखिए आपने देखना है कि मैंने कौन सी फाइल जो है वो अटैच करनी है। डेस्कटॉप पे फाइल पड़ी है, डाउनलोड में पड़ी है, डॉक्यूमेंट में पड़ी है, पिक्चर्स में पड़ी हैं, कहाँ पर आपकी फ़ाइल जो है वो अटैच है, कहाँ पर आपकी फ़ाइल पड़ी है, आप उन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जो भी आप कुछ भी आप जो फाइल आप अटैच करना चाहते हैं, जो भी आप उसने आपने उसको क्लिक किया, ओपन किया, ये देखिए ये आपकी जो फाइल है, ये जो पिक्चर है या फाइल है वट एवर जो भी ये आपकी अटैच होगी, हो गई अटैच। ये यहाँ इस अटैचमेंट के थ्रू आप अटैच कर सकते हैं और यहाँ पर आप उसको सेंड पे क्लिक करेंगे और send this message without a subject to text in the body, तो ये आपकी सेंड हो गई, मैसेज सेंड, ठीक है, ये लिखा हुआ आ रहा है मैसेज सेंड। अब आप कैसे चेक करेंगे कि आपका मैसेज सेंड हुआ है, सेंड पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, ये देखिए ये आपने सेंड पे क्लिक किया, ये यहाँ पर आपको सेंट आइटम में आप देख सकते हैं कि ये आपकी मेल जो है यहाँ पर सेंट हो गई है। अगर आपने इसको व्यू करना है तो आप उस पर क्लिक करके आप उसको व्यू कर सकते हैं। यहाँ पर रिप्लाई बटन पे क्लिक करके आप रिप्लाई कर सकते हैं और फॉरवर्ड पे जाके इसको वापस बैक रिप्लाई कर सकते हैं इसी ईमेल एड्रेस पे, और फॉरवर्ड अगर आपने किसी को करनी हो तो यहाँ से आप उसको फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमारे पास क्या है कि अगर आपने इसको ड्राफ्ट, ये जो आपका ड्राफ्ट फोल्डर है इसके अंदर जितनी भी आपकी प्रोसेस मेल है, यानी कि जो अभी प्रोसेसिंग में है वो वाली सारी की सारी मेल ड्राफ्ट में आती हैं। सेंड में जो सेंड मेल है वो जाती हैं। इनबॉक्स में जो आपकी आप न्यू इनकमिंग मैसेजेस हैं वो सारे यहाँ आती हैं आपकी, यहाँ से आप उनको व्यू कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं और कंपोज से आपको अपने कोई न्यू मैसेज ईमेल को राइट कर सकते हैं और इंसर्ट जो अटैच फाइल है यहाँ से आप कोई भी फाइल जो है वो अटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप ईमेल सेंड कर सकते हैं थ्रू जी, ये जीमेल प्रोग्राम है। इसी तरह याहू में भी आप करेंगे और हॉटमेल में भी आप कर सकते हैं। ये आजकल की लेटेस्ट जो अब हम यूज़ करते हैं आजकल मॉडर्न एज में, ये सारे के सारे वो ईमेल प्रोग्राम्स हैं। ओके, आपने साइन आउट करना है तो आप कैसे करेंगे, आप इसी पे क्लिक करेंगे और साइन आउट करना है तो यहाँ साइन आउट पे क्लिक करके साइन आउट कर लेंगे। ओके।